Hello everyone, welcome to pihuacademy। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं संदेश रासक के प्रथम प्रक्रम की। ये भाग पाँच है, इससे पहले के चार भाग आ चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखिए यहाँ पे थोड़ी सी हम बेसिक इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। तो संदेश रासक जो है उसके लेखक कौन है? अब्दुल रहमान है। साथ ही इस पुस्तक के संपादक कौन है? डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी हैं। ठीक है, संपादक अलग अलग होते हैं। आपके सिलेबस में जो लगे हुए हैं वो संपादक हैं डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी। ठीक है, तो यानी कि जो डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी द्वारा संपादित पुस्तक है संदेश रासक, वही आपके सिलेबस में लगी हुई है। ठीक है, इसके साथ ही यहाँ पे जो ये हम बात करने वाले हैं आज की वीडियो में, ये हम बात करने वाले हैं छंद नंबर इक्कीस से तेईस तक की, यानी कि हम यहाँ पर तीन छंदों की बात करेंगे। इसी के साथ यहाँ पे आपका संदेश रासक का प्रथम प्रक्रम कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला आप छंद देखिए। पहला छंद है ढ़हु वही बुह कुकवित्तरेसु अभुत्ताणि अबुह ढ़हु पवेसु जिण मुखण पंडिय मंछियार तिही पुगौ पडिव्य सफार। तो यहाँ पे ये जो भाषा है ये आपकी अपभ्रंश भाषा है। भाषा थोड़ी डिफ़िकल्ट है, कुछ भारी सी भाषा है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, थोड़ी सी इससे पहचान बनानी है जिससे कि आप समझ सकें कि किस तरीके का जो छंद है वो आपके सिलेबस में लगा हुआ है या आपके एग्ज़ाम में आपको दिया गया है। ठीक है, उसके बाद देखिए संदर्भ। संदर्भ क्या होता है, बेसिक से आपकी नॉलेज होती है कि ये जो छंद है वो आपका कहाँ से लिया गया है, कौन किसने इसकी रचना की है, ठीक है, कौन से भाग से लिया गया है, इसके संपादक कौन है। अगर ये आपको बेसिक नॉलेज जो मैं आपको स्टार्टिंग में देती हूँ वो है तो आप संदर्भ अच्छे से बना सकते हैं। एग्ज़ाम में अगर आपकी व्याख्या दस नंबर की आती है करने के लिए, ठीक है, तो आप ये मानिए दस नंबर की व्याख्या में आपका दो नंबर का तो होता है संदर्भ। तो अगर आपने संदर्भ सही लिखा है तो आपको दो नंबर मिलेंगे ही मिलेंगे। ठीक है, तो प्रस्तुत छंद किससे लिया गया है, संदेश रासक पुस्तक से लिया गया है, उसके प्रथम प्रक्रम से लिया गया है। ठीक है, उसके बाद इसके कवि कौन है, अब्दुल रहमान है, और इसके संपादक कौन है, डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी हैं। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही सब कुछ बताया था, बस वही चीज़ें हैं। आप अच्छे से अगर इसे पढ़ेंगे तो आपको आराम से दो नंबर यहाँ पर मिल जाएंगे आपकी दस नंबर की जो व्याख्या है उसमें। ठीक है, आगे देखिए फिर आता है आपका प्रसंग। प्रसंग के आपको एक नंबर मिलता है। ठीक है, प्रसंग आपका एक नंबर का होता है। ये क्या होता है, एक बेसिक से आपके इंट्रोडक्शन होता है। बेसिक से इंट्रोडक्शन किस तरीके का इंट्रोडक्शन होता है, ये आपका जो छंद दिया गया है आपको, ठीक है, जिसकी आपको व्याख्या करनी है, उसका इंट्रोडक्शन होता है कि यहाँ पे कवि ने क्या बात कही है या कवि क्या बात कहना यहाँ पर चाहता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए इसके प्रसंग में क्या है, इस छंद के माध्यम से कवि बताना चाहते हैं कि कविता किस प्रकार के व्यक्ति के सामने पढ़नी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए कवि ने क्या कहा है अपनी इस छंद में कि जो कविता है यानी कि उसने किस तरीके की कविता की बात करी होगी। यहाँ पे जो कवि है उसने अपनी कविता यानी कि संदेश रासक के बारे में बताया है कि ये मेरे द्वारा जो लिखी हुई कविता है यानी कि जो संदेश रासक है उसे किस तरह के लोगों के सामने उसे पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो अगर आप इसे सही लिख के आएंगे, प्रसंग को अगर आप सही लिखते हैं तो आपका एक नंबर यहाँ से मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे एग्जामिनर को अगर आपका जो संदर्भ है और प्रसंग है अगर ये आपका सही मिल जाता है, ठीक है, तो आगे ना वो ऐसे ही नंबर आपको दे देता है, वो बहुत ज़्यादा पढ़ता ही नहीं, आपकी व्याख्या पे मोस्टली ध्यान भी नहीं दिया जाएगा और आपको नंबर दे दिए जाएंगे, ठीक है। अब व्याख्या देखिए, व्याख्या जो होती है अगर आपके दस नंबर का यहाँ पे दिया गया है आपको, ठीक है, जो छंद है, तो यहाँ पे आपकी पाँच नंबर की आएगी व्याख्या। व्याख्या सबसे ज़्यादा नंबर की रहती है, ठीक है, पाँच नंबर की आपकी व्याख्या होगी, तो व्याख्या पे भी ध्यान दीजिएगा, ठीक है। व्याख्या देखिए क्या है कि पंडित जन का कुकविता से संबंध नहीं कहता। पंडित जन का कुकविता से क्या मतलब है यहाँ पे कि जो बुद्धिमान लोग होते हैं, जो बहुत ज़्यादा बुद्धिमान लोग होते हैं, वो कविता से संबंध नहीं रखते हैं। कुकविता यानी कि ऐसी कविता जिसमें कि कुछ गलतियाँ हों, ठीक है। और अबुद्ध जनों का अबुद्धत्व के कारण कविता में प्रवेश ही नहीं होता। अबुद्ध जनों मतलब, अबुद्ध जनों का मतलब है मूर्ख, तो जो मूर्ख लोग होते हैं वो मूर्खता के कारण कविता में प्रवेश ही नहीं कर पाते हैं, ठीक है। इसलिए ऐसा व्यक्ति जो कि ना मूर्ख हो और ना पंडित हो, ठीक है, जो ना मूर्ख हो और ना पंडित हो, यानी कि कैसा हो, मध्यम कोटि का हो, जो या तो खुद को बहुत ज़्यादा महान भी ना समझता हो और मूर्खों की श्रेणी में वो ना आता हो, ठीक है, तो उसके सामने इसे सर्वदा पढ़ना चाहिए। सर्वदा यानी कि हमेशा उसे इसके सामने पढ़ना चाहिए। तो यहाँ पे ये जो कवि हैं वो कह रहे हैं कि जो संदेश रासक रचना है वो ऐसे व्यक्ति के सामने पढ़ी जाए जो कि ना तो मूर्ख है और ना ही पंडित है, ठीक है, क्योंकि ऐसा व्यक्ति क्या है, मेरी जो रचना है उसे अच्छे से समझ पाएगा। फिर देखिए आगे यहाँ पे विशेषताओं में, यहाँ पे मैंने जो विशेषता बताई है, विशेषता किस तरह की है, यहाँ पे अलंकार है, यहाँ पे अलंकार कौन सा यूज़ हुआ है, यहाँ पे अनुप्रास, ठीक है, अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। छंद यहाँ पर कौन सा है, छंद है यहाँ पे कहा या गाथा छंद, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप छंद अलंकार जैसी चीज़ें बता के आएंगे तो इससे क्या है, ये पता चलता है कि आपको इस चीज़ का ज्ञान है कि यहाँ पे जो काव्यगत विशेषताएं हैं वो किस तरह की हैं, ठीक है, यानी कि काव्य जो है वो किस तरह से लिखा गया है। आप यहाँ पे एक चीज़ और ऐड कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो यहाँ पर आप भाषा भी लिख सकते हैं, ठीक है, क्या लिख सकते हैं आप, भाषा भी लिख सकते हैं। तो ये इसकी जो भाषा थी वो क्या थी, अपभ्रंश भाषा थी, ठीक है, कौन सी भाषा में ये लिखा गया है, अपभ्रंश भाषा में लिखा गया है, तो आप उसे ऐड कर सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा, आप अपभ्रंश भाषा को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, ठीक। ये आपकी एक चीज़ और बढ़ गई, तो अलंकार, छंद और भाषा, ठीक। आगे देखिए, दूसरा यहाँ पर आपका छंद है अणुगाई रईहरु काम्य मणहरु मयण महप्य दव्यरो विघणी मयर देव सुणहु विशुद्धो रसीय है रस संजीव्यरो। ठीक है, तो यहाँ पे ये अपभ्रंश भाषा में लिखी गई है। ठीक है, ये तो आपको सभी को पता है। चलिए अब हम आगे देखते हैं, संदर्भ हमारा देखते हैं। संदर्भ देखिए सभी का वही रहने वाला है, संदर्भ कोई चेंज नहीं होगा। तो यहाँ बेसिक सा इंट्रोडक्शन है कि प्रस्तुत छंद संदेश रासक पुस्तक के प्रथम प्रक्रम से लिया गया है। इसके कवि अब्दुल रहमान तथा संपादक डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी हैं। ठीक, चलिए प्रसंग देखते हैं। प्रसंग में देखिए यहाँ पे कहा गया है कि इस छंद में कवि ने अपनी रचना संदेश रासक की विशेषताओं के बारे में बताया है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको पता चला है कि जो कवि हैं वो क्या बता रहे हैं कि जो संदेश रासक है उसमें क्या-क्या विशेषताएं हैं, उन्होंने किन विशेषताओं को यहाँ पे ऐड किया है इसमें। ठीक है, व्याख्या देखते हैं। व्याख्या देखिए कि यह संदेश रासक अनुरागियों का गतिगृह। अनुरागी कौन होते हैं? अनुरागियों का गतिगृह यानी कि जो प्रेमी होते हैं। ठीक है, प्रेमियों का गतिगृह, प्रेमियों के ठहरने का स्थान है। ठीक है, अनुरागी मतलब प्रेमी। ठीक है, प्रेमियों के ठहरने का स्थान है। कामियों का मन हरने वाला है, यानी कि जो चंचल मन के होते हैं उनके मन को हरने वाला है। मदन के महात्म्य को प्रकाशित करने वाला है। मदन के महात्म्य से क्या अर्थ है? मदन के महात्म्य से अर्थ है जो कामदेव हैं उसकी महिमा को प्रकाशित करने वाला है। मदन मतलब कामदेव और महात्म्य मतलब उनकी महिमा। ठीक है, उनकी महिमा को प्रकाशित करने वाला है। विरहिणियों के लिए मकर ध्वज। विरहिणी कौन होती हैं? जो अपने प्रेमी या पति से बिछड़ी हुई स्त्री होती है और दुखी होती है वो, उसे क्या कहा जाता है? विरहिणी कहा जाता है। ठीक है, और उसके लिए क्या है? मकर ध्वज है, यानी कि उसके लिए कामदेव के समान है। और रसिकों के लिए विशुद्ध रस संजीवक है, यानी कि ऐसे व्यक्ति जो कि रस की कामना करते हैं उसके लिए क्या है? ये एक अच्छे विशुद्ध यानी कि एक शुद्ध रस के समान है। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका आता है अलंकार और छंद। अलंकार कौन सा है यहाँ पे? अनुप्रास अलंकार है। छंद कौन सा है? गाथा या गाथा छंद है। आप यहाँ पे भाषा भी इंक्लूड कर सकते हैं। भाषा यहाँ पे कौन सी है? अपभ्रंश भाषा है। अच्छा, मैंने वहाँ पे आपको बताया था, मैं दिमाग से निकल गई, तो यहाँ पे आपको मैंने आठ नंबर तक का बता दिया था, दो नंबर आपका रह गया था। तो दो नंबर में आपकी क्या चीज़ आती है? दो नंबर में आपकी आ जाती हैं अलंकार, छंद और भाषा, यानी कि जो आप विशेषताएं लिखते हैं, काव्यगत विशेषताएं, भावगत जो आप विशेषताएं लिखते हैं, ठीक है, अपने काव्य की या छंद की, तो वो चीज़ें कितने मार्क्स की होती हैं? दो नंबर की वो होती हैं। ठीक है, तो इस तरह से आपके दस नंबर कंप्लीट होते हैं। तो कुछ इस तरह से आपका जो पार्टीशन किया जाता है इस काव्य का, वो इस तरह से किया जाता है और उसके बाद आपको नंबर दिए जाते हैं। ठीक है, तो अगर आप कुछ चीज़ सही लिखते हैं, कुछ गलत लिखते हैं, तो भी आपको जो नंबर है वो इस तरह से मिलेंगे। तो आप एक मेंटली प्रिपेयर्ड होकर चलें कि आपको जो दस नंबर है, वो किस तरह से एग्जामिनर से लेने हैं, तो उसके लिए आपको किस तरह से अपने काव्य को तैयार करना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, ये आपका लास्ट है। ऐणे हिण भास्यु रईम इवास्यु सवर्ण सकुलियः अभियसरो लई लिहई व्यखणु अथ्यह लखणु सुर इसंगी जू वि अड्डनगो। तो यहाँ पे देखिए इसके संदर्भ में क्या कहा गया है, संदर्भ वही है, ठीक है, कि ये जो संदेश रासक के प्रथम प्रक्रम से लिया गया है और इसके रचयिता अब्दुल रहमान और संपादक डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी हैं। ठीक, आगे देखिए प्रसंग है। प्रसंग यहाँ पर जो इंट्रोडक्शन है इसमें क्या कहा गया है कि यहाँ पे कवि जो है वो अपने अपनी जो रचना है, ठीक है, अत्यधिक स्नेहपूर्ण करने की बात कर रहा है, ठीक है, यानी कि वो कह रहा है कि मैंने जो अपनी रचना की है ये बहुत ही मन से, बहुत ही प्रेम से की है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए व्याख्या, व्याख्या में क्या कहा गया है, लेखक कहते हैं कि इस संदेश रासक की रचना अति स्नेहपूर्वक की गई है, यानी कि मैंने जो ये संदेश रासक है इसकी जो रचना है बहुत ही प्रेम से की है, प्रेम पूर्वक की है। यह प्रेम और श्रृंगार की भावनाओं से परिपूर्ण है। कैसी भावना आपको संदेश रासक रचना में देखने के लिए मिलेंगी? प्रेम और श्रृंगार की भावना। प्रेम की भावना यानी कि ये प्रेम रस से भरा हुआ है, यानी कि इसमें बहुत ही एक तरह से प्रेम प्रसंग है, ठीक है। श्रृंगार की भावना कहने का मतलब है यहाँ पे साज सज्जा का मतलब नहीं है, यहाँ श्रृंगार से श्रृंगार का मतलब है यहाँ पे वियोग रस और संयोग रस, यानी कि आपको यहाँ पे सुख और दुख दोनों ही तरीके के रस देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। यह कर्णपुटों में अमृत सरोवर अर्थात अमृतमय स्वर की भांति सुख देने वाला है, यानी कि ये कानों को अच्छा लगने वाला है। अमृत सरोवर यानी कि कानों, कर्णपुटों मतलब कानों को आ, सुनने में जो अच्छा लगे ऐसा है। इसके अर्थ और लक्षणों को वही चतुर मनुष्य समझ पाता है जो सुरति संग में विदग्ध हो, अर्थात जो काम क्रीड़ा में चतुर हो। तो यहाँ पे कहने का मतलब है कि ये जो संदेश रासक रचना है इसका अर्थ और लक्षण क्या है, इसे ऐसा ही मनुष्य समझ सकता है जो कि कैसा हो, काम क्रीड़ा में चतुर हो। काम क्रीड़ा में चतुर होने का मतलब है कि थोड़ा प्रेम प्रसंग में घुला मिला हो, यानी कि थोड़ा मन से चंचल हो, प्रेम भावना को समझने वाला हो। तो ऐसा जो चतुर व्यक्ति होगा वो इसे अच्छे से समझ पाएगा। यानी कि आप कह सकते हैं कि वो कवि ये कहना चाहते हैं कि अगर ऐसी प्रभाव मतलब ऐसे स्वभाव का व्यक्ति है जो कि थोड़ा मन से चंचल है, प्रेम स्वभाव में है, तो ऐसा व्यक्ति क्या है, इस रचना को बहुत अच्छे से समझ पाएगा, ठीक है।
और इसका आनंद ले पाएगा। अलंकार यहाँ पे क्या है, अनुप्रास अलंकार है, छंद अडिला है, ठीक है। उसके साथ ही भाषा यहाँ पर कौन सी है, अपभ्रंश भाषा का यहाँ पर प्रयोग हुआ है, ठीक है। इसी के साथ देखिए यहाँ पे ये आपकी कंप्लीट होती है वीडियो। तो I hope video आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और pihuacademy चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। See you soon, bye.